कैसे VANDE METRO ले लेगी उपनगरीय ट्रेनों की जगह, चलिए देखते हैं। साथियों, जैसा कि अभी अगर हम बात करें वर्तमान की, तो अभी EMU ट्रेन्स चलती हैं, जिन्हें हम लोकल ट्रेन्स भी कहते हैं, कम दूरी के लिए। लेकिन अब ये पूरी तरीके से बदलने वाला है, क्योंकि रेलवे अब इनकी जगह VANDE METRO ट्रेन चलाने जा रहा है। VANDE METRO ट्रेन एक तरह की कम दूरी वाली ट्रेनें होंगी, जिनको कि कम दूरी के लिए चलाया जाएगा। तो जो ये EMU ट्रेन्स हैं, लोकल ट्रेन वगैरह जिसे हम बोलते हैं, या उपनगरीय ट्रेनें, इनको VANDE METRO ट्रेन से रिप्लेस किया जाएगा। मतलब अगर हम आसान भाषा में बोलें तो इनकी जगह VANDE METRO ट्रेन चलेगी। चलिए देखते हैं थोड़ा VANDE METRO ट्रेन के बारे में कि इसमें फीचर्स वगैरह क्या होने वाले हैं और क्यों ये उपनगरीय ट्रेनों को रिप्लेस करेगी, उनकी जगह पर क्यों ये क्यों ये चलेगी। देखिए, VANDE METRO ट्रेन कम दूरी वाली ट्रेन होगी, हालाँकि दूरी बहुत ज़्यादा कम भी नहीं होगी। तीन सौ मतलब ढाई सौ से तीन सौ किलोमीटर तक की दूरी के लिए VANDE METRO ट्रेन चल सकती है और ये EMU ट्रेन्स को रिप्लेस करेगी। अगर हम बात करें चलने की तो मार्च तक इसे लॉन्च किया जा सकता है। VANDE METRO ट्रेनें जो हैं साथियों, ये पूरी तरीके से एसी ट्रेनें होंगी, फुली एयर कंडीशन ट्रेनें होंगी। इसमें नए नए फीचर्स भी दिए होंगे, सीसीटीवी कैमरास होंगे इसमें, एलसीडी का डिस्प्ले दिया होगा। तो साथियों, VANDE METRO ट्रेन को रेलवे इसलिए ला रहा है ताकि जो EMU ट्रेन्स हैं, जिनमें ओल्ड फीचर्स हैं फ़िलहाल, उनको VANDE METRO ट्रेन से रिप्लेस किया जा सके। अगर हम यात्रियों की बात करें तो लगभग 100 यात्री इसमें बैठ सकते हैं, उनके बैठने की सीटें होंगी, जबकि लगभग 200 यात्री इसमें खड़े होकर के यात्रा कर पाएंगे। स्पीड की बात करें तो लगभग 130 किलोमीटर की इसमें स्पीड दी होगी। तो धीरे धीरे साथियों यही होने वाला है, जो लोकल ट्रेन कह लीजिए आप, चाहे EMU ट्रेन्स कह लीजिए या उपनगरीय ट्रेनें, इनको अब VANDE METRO ट्रेन से रिप्लेस किया जाएगा, जिसे जल्द ही लॉन्च भी किया जाना है। और हो सकता है कि पहली VANDE METRO ट्रेन जो है वो मुंबई में चले। तो ये एक नया तरह का एक्सपेरिमेंट है जो रेलवे अब करने जा रहा है और हो सकता है कि भविष्य में VANDE METRO ट्रेनें पूरी तरीके से ही EMU ट्रेनों की जगह ले लें। तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट करके बताना। क्या आप चाहते हैं कि VANDE METRO ट्रेनें चलें और किस तरह की आपको सुविधाएं चाहिए, ये भी कमेंट करके आप ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for watching this video.